Hello mummy and daddies, welcome to my channel. Parents, aaj ki video में हम बात करेंगे कि छोटे bacho ko cerelac kaise deni chahiye, किस एज में देनी चाहिए और कितनी मात्रा में देनी चाहिए। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को हिट करें रेगुलर अपडेट के लिए। तो स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। Parents, एक बार जब शिशु सिक्स मंथ का हो जाता है तब उसे ठोस आहार देने की सलाह दी जाती है। आजकल की भागदौड़ वाली ज़िंदगी में हमें हर चीज़ पैकेट में चाहिए और यह बात सच है कि आजकल बाज़ार में हर चीज़ अवेलेबल है। इससे सब काम बड़ा आसान हो जाता है। बस ढक्कन खोला, चार चम्मच कटोरी में cerelac डाला, थोड़ी दूध या पानी मिलाया, हल्का सा पकाया, बस तैयार हो गया। बड़ा आसान हो गया है ना। मगर ज़रूरी नहीं कि हर वो चीज़ जो आसानी से बन जाए वो पौष्टिक भी हो। तो अब हम बात करते हैं कि हमें अपने bache ko cerelac किस एज में देनी चाहिए। तो जब आपका बच्चा सिक्स मंथ का हो जाए तो उसके बाद ही आप बच्चे को cerelac देना स्टार्ट कीजिए, क्योंकि सिक्स मंथ से कम एज के बेबी को आप कोई भी ठोस आहार नहीं दे सकते हैं। इसीलिए जब आपका बेबी सिक्स मंथ का हो जाए तभी आप उसे कोई भी ठोस आहार दे सकते हैं। ध्यान रखिए कि जब भी आप cerelac देना स्टार्ट कीजिए तो पहले आप उसे थोड़ी-थोड़ी मात्रा में ही खिलाएं। आप उसे दो से तीन स्पून ही cerelac दीजिए और आप इसे पूरे दिन में एक से दो बार दे सकती हैं। बच्चा जैसे जैसे बड़ा होगा उसकी क्वांटिटी बढ़ाते जाइए। इससे बच्चे की पाचन शक्ति अच्छी रहेगी और बच्चे को खाने में भी अच्छा लगेगा। दूसरा है कि जब भी आप cerelac मार्केट से लाते हैं तो पैकेट खुलने के बाद बस एक मंथ तक ही आप उसे यूज कर सकते हैं। अगर एक मंथ हो गया और cerelac बची हुई है तो आप इसे बच्चे को बिल्कुल भी ना दें, क्योंकि ऑलरेडी उस पैकेट पे मेंशन रहता है कि पैकेट ओपन करने के बाद एक मंथ के अंदर ही आप उसे फिनिश करें। तीसरा है, जैसे ही आप पैकेट ओपन करते हो तो ओपन करने के बाद आप उसे तुरंत ही एयर टाइट बॉक्स में रखिए। अगर आप उसे खुला छोड़ देंगे तो वह एयर के कांटेक्ट में आ जाता है और ख़राब होने लगता है। इसीलिए आप जब भी, भी पैकेट खोलते हो तो आप उसे एयर टाइट बॉक्स में ही रखें।
उसे ज़्यादातर हवा के संपर्क में न आने दें, इससे cerelac ख़राब होने का डर लगा रहता है। अगला है कि जब भी आप मार्केट से cerelac लाए तो उसकी एक्सपायरी डेट ज़रूर चेक करें, क्योंकि बच्चों के लिए ये चीज़ें देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमें बच्चों को इसे खिलाना है और हम बच्चों के हेल्थ के प्रति लापरवाही नहीं कर सकते हैं। इसीलिए जब भी आप मार्केट से कोई भी चीज़ खरीद कर लाते हो तो सबसे पहले आप उसे एक्सपायरी डेट ज़रूर देखें। अब बहुत सारे पेरेंट्स के मन में ये सवाल आते हैं कि क्या हम अपने बच्चे को दूध में cerelac बनाकर दे सकते हैं? तो अगर आपका बेबी वन ईयर से कम का है तो आप उसे पानी में बना कर दीजिए, या आप उसे जो भी फार्मूला मिल्क यूज करती है आप उसमें बनाकर baby ko cerelac खिला सकते हैं। लेकिन अगर आपका बेबी वन ईयर से ज़्यादा का है तो आप उसे काउ मिल्क में भी बनाकर दे सकते हैं। लेकिन वन ईयर से कम एज के बेबी को आप काउ मिल्क मत दीजिएगा। आप उसे जो भी फार्मूला you formula milk आप यूज करते हैं आप उसमें बनाकर bacche ko cerelac दे सकते हैं। अब दूसरा सवाल जो हमेशा ही पेरेंट्स के मन में रहते हैं कि हम अपने बच्चों को कौन सा cerelac देना स्टार्ट करें, तो हमारे अकॉर्डिंग आप बाहर के पैकेट वाले cerelac बच्चे को बिल्कुल भी ना दें। आप हमेशा घर की बनी हुई cerelac ही दें, क्योंकि घर की बनी हुई कोई भी चीज़ बच्चों को कभी भी नुकसान नहीं करती है। और घर की बनी हुई cerelac में ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन भी होता है और किसी भी चीज़ की कोई मिलावट नहीं होती है, वो एकदम से फ्रेश होता है। तो आप हमेशा ध्यान रखें कि आप बच्चों को जब भी cerelac दें तो आप घर की बनी हुई cerelac ही दें, ना कि मार्केट की। अब बात करते हैं कि हम स्टार्टिंग में bache ko koun sa cerelac दें। तो अगर आप घर में होममेड cerelac नहीं बना सकते हो, मार्केट का ही cerelac यूज कर, करना चाहते हो, तो सबसे बेस्ट cerelac नेस्ले का होता है। और cerelac आपको मंथ वाइज मिल जाता है। सिक्स मंथ में आपको बहुत सारे फ्लेवर भी मिल जाएंगे, जैसे एप्पल का, राइस का, बनाना का, या बहुत सारे फ्लेवर आपको मार्केट में मिल जाएंगे। आप उसे अपने अकॉर्डिंग दे सकते हो। जितनी मात्रा में देनी है या कैसी देनी है ये सब पैकेट पे ऑलरेडी मेंशन रहता है, तो आप उसे अपने अकॉर्डिंग दे सकते हो। लेकिन अगर आपके पास टाइम है तो आप बच्चों को घर का बना हुआ ही cerelac दे, मार्केट का बना हुआ कोई भी चीज़ आप बच्चे को ना दें।
अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। वैसे हमारे तरफ से आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर।